यह अपने दो वो गया एर वाल हो गया एक अपना डिस्चार्जजवाल हो गया जो पंसे जाएगा ठीक है इसके बाद में यह पर जाएंगे पासवड यह इसमें डालना है इंटर कंफर्म ठीक है एडिट मोन में चले गए अपर एडिट मोन में जाने के बद यह यह अपना वाल वन है जो फिलर जोन वाई से अपना डिवाइड है यह जोन वन है यह अपना ऑन टाइम 300 सेकंड डला हुआ है मिली सेकंड में है यह याद रखना है यह पहत है यह जितना है मिली सेकंड में है और यहां से पनागे बढ़ेंगे जैसे आपको आपनी किंज करना है 11 तक आपको यहां पर लगईहाँ किओ बहुत जादा आ रहा है तो यहां पर क्लिक किया आप यहां पे बारह सुख किया अarle सब्सक्राइब कर बारश हो गाए कि अगा कि अब आपक गए इनट वाले टोगे बार पीस या सीवीक क्या हाँ he जोन जो है यह फर्स्ट वाला उन प्लपेक के लाइट में ले डाइब नतिया इसके भी आज पूरा नोट किया कि है कि मैं फिलर आउट तो डेट कोडिंग जो मसीन है ना वो दो बरस है उसमें डेट कोडिंग मैं आपको बेल कर दूंगा इसको आप समझ में नहीं आएगा बहुत राफ लिखा हुआ है नहीं उसका नहीं है वह राफ ले ठीड़ है एक दो तीन चार यह टोटल अपने बारा जोन है बारा जोन है 16 का है बारा ऑपरेटेड़ है चार अपने पस इस पर नहीं है ठीक है यहां से अपन बैक चलेगा यह पूरा यह यह अपना होगी अपना होगी अपना यह अपना साइकल ताइम है on second और off second इसको कुछ छेड़ना यह यह standard है हम लोग सेव करके रखते हैं अपना मिली सेकेंड है कि आपका 500 मिली सेकेंड जब भी आपका साइकल लाइन on off होने के बाद on होगा तो then automatic इतने second के बाद एक वर चाले होगा फिर वोई उसी मोड में चला जाएगा जो आपना आपना में सैटिंग किया है ठीक है इसके बाद में आते हैं वियू मोड में अब आपको देखना है यहां पर टाइमिंग चेंग कर गए डीटी मोड में गए यह डीटी मोड जो solonade operate होगा यहां पर ग्रीन होगा यहां command आएगी यह जो आप बोलोगे जो वन में वालो टू वालो टू दिया है इसका यह है कि ह में डालते हैं तो command input आपका जो भी conveyor का एगा एक में आएगा signal तो दो operate होगा हमारा input एक में देना पड़ेगा हमको output दोनों में मिलेगा दो solonade है वो चलेगा तो उसको command मिलेगा वो चलेगा ओपन क्लोज होगा ठीक है यह आप देख सकते हो गया क्लिर यह क्लिर यह क्लिर जैसे कोई भी वाल ऑपरेट होगा दनिया पर ग्रीन होगा कभी आपको लगता है कि हमारा manual mode में चल रहा है यह बाइपास हो गया आके इसको यहां पर 5 मिट खड़े होके देख लो यहां पर observe करना पड़ेगा कि ग्रीन हो रहा है के नहीं हो रहा है अगर ग्रीन हो रहा है तो पंप क्योंको यह फ्लोजेट पंप है यह बहुत आवाज करता है तक तक क्या आवाज आता है तो यहां पर खड़े अभी जब से अपन खड़े है अभी तक कोई आवाज नहीं तो यह आप यहां पर आकर अफज़र कर सकते कि हमारा manual mode है कि नहीं बस इसमें इतने ही function है इसके अलावा कोई function नहीं है अभी आप जब यह सब कुछ होने के बाद में एक और auto पर click करना है बस अभी इसमें आपको को doubt हो जाने के बाद में बाद में जैसे एक नंबर करना तो इसको दबाव गए तो इसे चलता है जब चलता है ना पांप तो ऐसे चले जो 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 नमें चलाना है इक बार चला के क्लिक करके और यह यह पम जो है इतना केमिकल फेकता है एक बार में कि मतलब एक सेकंड अगर आपने ओन किया तो कम सेकंड एक देड़ लिटर फेक देता है तो इसलिए मैनुवल करने से हम लोग आपको अवैड करवाते हैं आप उससे ज्यादा हो सकते है कि उसको एडिटिंग जाके टाइमिंग कम कर दो वह बैटा रहे वह अभी तक इसलिए हम लोग को सिर्फ यह कि इसको चेंज करते हैं और और कुछ नहीं करते हैं तो आगे भी ऐसे ही यह एकनॉलेज करने के लिए अगर कोई बटर का एकनॉलेज आए इसको मतलब एकनॉलेज कर देंगे अभी मैंने आटो मोल में सिलेक्ट कर दिया